स्वागत है आपका AR News India पर, मैं हूं आपके साथ Aqil Raza. स्मृति ईरानी लगातार सवालों के घेरे में है। उन पर दबाव बनाया जा रहा है कि स्मृति ईरानी जो है अपने पद से इस्तीफा दें, वो अपना पद छोड़ें, क्योंकि केंद्रीय मंत्री हैं और केंद्रीय मंत्री पर ये लगातार आरोप लग रहे हैं कि उनकी बेटी अवैध तरीके से, इलीगल रूप से जो है एक मरे हुए इंसान के नाम से रेस्टोरेंट चला रही थी। और ये आरोप कांग्रेस के तमाम नेता जो है लगाते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि इसका जवाब दिया है, जवाब दिया है स्मृति ईरानी ने और उन सभी आरोपों से पल्ला झाड़ा है और कहा है कि उनकी बेटी कोई रेस्टोरेंट नहीं चलाती है। लेकिन उसके बाद तुरंत कांग्रेस के नेताओं ने तमाम सबूतों के साथ फिर से हमला बोला और तमाम आरोप लगाए। लेकिन अब जो आरोप लग रहा है दोस्तों, वो हैरान करने वाला है। वो हैरान करने वाला इसलिए है क्योंकि जिस पार्टी से स्मृति ईरानी आती हैं, भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी के लिए बीफ एक बड़ा मुद्दा रहा है और बीफ को लेकर उनके नेता बयान देते रहे हैं, इसको लेकर राजनीति होती रही है। लेकिन अब उस रेस्टोरेंट में बीफ और पोर्क परोसने का आरोप लग रहा है। यहां तक कि मेन्यू कार्ड भी सोशल मीडिया पर वायरल है। मेन्यू कार्ड के जरिए कई लोगों ने आरोप लगाया है, जिसमें एक अभिनेता भी है। हम आपके सामने मेन्यू कार्ड रखेंगे और उसके बाद हम बात करेंगे उन सारी चीज़ों पर। सबसे पहले ये खबर आप जनसत्ता की देख लीजिए। लिख रहा है कि छी छी, ईरानी के कैफे में तो बीफ भी मिलता है। अभिनेता ने किया ट्वीट तो लोग पूछने लगे ऐसे सवाल। अब लोगों ने क्या-क्या सवाल पूछे और ट्वीट क्या किया है ये बता देते हैं, उसके बाद हम इस पूरी खबर पर जाएंगे। कमाल आर खान जो अभिनेता हैं, उन्होंने ट्वीट किया। क्या ट्वीट किया? उन्होंने लिखा कि ईरानी के कैफे में तो पोर्क और बीफ भी मिलता है, छी छी, भक्तों के लिए डूब मरने के लिए डूब मरने के दिन आ गए हैं। सोशल मीडिया पर लोग कमाल आर खान के इस ट्वीट पर अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। ये ट्वीट आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं किस तरह से उन्होंने सवाल किया और साथ में ये मेन्यू कार्ड दिया जिसमें आप देख सकते हैं। जो, अ, मेन्यू कार्ड को देखेंगे तो इसमें लिखा हुआ आपको मिल जाएगा, जहां पर लिखा हुआ है बीफ और पोर्क के बारे में। लोगों की क्या प्रतिक्रिया है? बी एस दयानंद नाम के यूजर ने लिखा कि ये बात धर्म की शर्तों पर लड़ने वालों को समझनी चाहिए। गरीब लोग ही धर्म के लिए लड़ते हैं और धर्म के लिए मरते हैं। क्या कोई धनी व्यक्ति का बेटा या बेटी कभी धर्म के लिए लड़े और मरे हैं? ये सवाल उन्होंने पूछा और बहुत वाजिब सवाल है, क्योंकि आज देखिए धर्म के आगे धर्म का झंडा लेकर जो आगे चल रहा होता है वो वो व्यक्ति होगा जो कमज़ोर होगा, जो गरीब होगा, जो शिक्षा से दूर होगा। और इसी बात को लेकर वो सवाल कर रहे हैं। निसार परवेज नाम के यूज़र ने लिखा कि मेन्यू कार्ड में से रेस्टोरेंट का नाम कहाँ चला गया? वाजिब सवाल है।
इसके अलावा जो है बहुत सारे लोगों ने ट्वीट किए हैं। अब हम वापस खबर पर आते हैं। अगर ये आरोप हैं और गंभीर आरोप हैं और इसको लेकर जो है इस्तीफे की भी मांग की जा रही है। सवाल यह है कि स्मृति ईरानी ने जवाब तो दिया है, स्मृति ईरानी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जवाब दिया, लेकिन क्या उनके जो जवाब हैं वो उन आरोपों से मिलते हुए हैं या नहीं है? आरोप तो ये है कि आप ये बताइए कि क्या आपकी बेटी का रेस्टोरेंट है या नहीं है, लेकिन उनका जवाब था कि मेरी बेटी को इसलिए प्रताड़ित किया जा रहा है, उसको निशाना बनाया जा रहा है क्योंकि मैंने अमेठी से राहुल गांधी के खिलाफ चुनाव लड़ा। ये तो कोई बात नहीं हुई। इसके अलावा भी तमाम आरोप लगे, पल्ला झाड़ती हुई वो नजर आई और इस जो एक वीडियो सामने आया उसने और जो है इन आरोपों को पुख्ता बना दिया। वो वीडियो क्या था? वीडियो ये था कि बार एंड रेस्टोरेंट के जो बाहर बोर्ड लगा हुआ था, उस बोर्ड पर टेप लगा करके रेस्टोरेंट एंड बार वाला जो एंड बार जो लिखा हुआ था, वहां पर ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, वहां पर जो है छुपाने की कोशिश की गई, बार को बार-बार छुपाने की कोशिश की गई, लेकिन कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने टेप हटाया और हकीकत दिखाने का वहां पर वीडियो बनाया और सबके सामने जो है वो हकीकत सामने आ गई। और ऐसा बताया जा रहा है कि कई बार किया गया और कई बार उस टेप को हटा दिया गया। तो अगर वाकई आपका नाम या आपकी बेटी का नाम जुड़ा हुआ नहीं है तो फिर बार का नाम छुपाने की ज़रूरत क्या है? साथ ही साथ आपको ये भी बताते चलें कि स्मृति ईरानी ने कांग्रेस के नेता पवन खेड़ा और दो और लोगों को लीगल नोटिस भी भेजा है और माफ़ी मांगने को कहा है और कहा है कि अगर आप माफ़ी नहीं मांगेंगे तो आप पर लीगल कार्रवाई की जाएगी। बहरहाल इस मामले को लेकर लगातार बहस छिड़ी हुई है, आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है। आपको क्या लगता है इस पूरे मामले को लेकर? अब आप भी अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में आकर ज़रूर दें। वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। बहुत शुक्रिया।